नमस्कार दोस्तों, Welcome to StudyIQ, मैं डॉक्टर रवी अगरी, StudyIQ platform में आप सबका स्वागत करता हूँ Science and Recology में Current Affairs के Target 2018 के सेशन में स्टार्ट करते हुए दोस्तों मन्थ-वाइस डिसकेशन करते हैं यहां आगस 2017 में ऐसे कौन-कौन से इशूज हैं जहां पे प्रिलिम्स में कोशन बनाए जा सकते हैं यादरकन दोस्तों, शुरुवात में ही मैं इस वीडियो के बारे में आपको बता दूँ इन वीडियो को आप धंग से इवाज़स से रखना हिवाज़स से सुनना, इवन इवन लिए आपके मेंस के पेपर के लिए पुरी 转 UH को आप मेरे बुक को फॉलो करें और उसके बात इस कॉर्णड अफिशन को आपको साइंस एट एकॉली कंपाइल हो जाएगा वीडियो की सेशन को स्टार्ट करते समय अगस्त बंद को करेंड अफेस में आते समय दोस्तों पहले मैं स्टेड़ी आई को के बारे बता दूँ जैसा हमार अपना एक रूल होता है SSC Banking के कोर्स अविलबल है UPSC CS के different subject कोर्स अविलबल है दोस्तों अगस्त बंद के current affairs में जाते समय पहले मैं आपको बता हूँ कि यह current affairs के compilations किस तरह से हैं जो कि बहुत जरूरी है विस्त एक मिनट मैं इसे खतम करूंगा आप अगर मेरी बुक को देखें साइंसेंट टेक्नालोजी की जो मेगरहिल पप्लिकेशन हिंदी या इंग्लिश दोनों बुक आप देखें दोनों में सेम चाप्टर से सेम यूनिट्स हैं से मिकेशन साइंसेंटक ने को लिएग क 괜찮 आता है सो कण मेरी से जाते हैं काफी लोगों को गलत फैयं है कि सिर्फ करेंड अफियर से आता है और से बहुत जाएग है से खाहिए इस बुक में जो यूनिट्स आं लिएवज दोनों में पीशें से जो हैंгр abd वो development of science and technology है, second unit है जो energy का chapter है, third unit में space technology define की गई है, fourth unit में information communication technology define हुआ है, fifth unit में defense technology, sixth unit में robotics on learning technology, seventh में intellectual property rights, 8 में particle physics, 9 में biotechnology, 10 में health and disease और 11 में miscellaneous topic, यह वो chapters वो topics हैं, जो यहां पर describe किये गए हैं, आइए दोस्तों, इस current affairs के session में traditional parts के साथ, जो unit 1 का current affairs होगा, आपको पहले मिलेगा, unit 2 का उसके बाद मिलेगा, unit 3 उसके बाद मिलेगा, unit 4 उसके, इसी order में current affairs compile किये गए हैं, अगर आप मेरे वीडियो को follow करते हैं, इसी proper strategy में जो भी current affairs से जुड़ होगे issues है, वो यहां आपको connect होते हुए, याली जुड़ते हुए दीखेंगे, unit 1 science and tech college में देखते हैं, कौन सा current affairs का issues है इस मन पे, एक ही issue ऐसा रहा है, जो news में रहा है, और इसके बारे में मैं आपको जैनवरी मन के science supporter में भी बताया है, CSIR got 9th rank in the world, जहां पर दोस्तों आपको बताऊंगी, इस इंडिया का largest autonomous public research body है, CSIR, जो दुनिया में 9th rank पर stand करता है अपने research के लिए, अपने achievements के लिए, ये एक ranking जो है composite indicator के base पर दिया गया है, जहां पर बहुत सारी चीज़ें हैं, जिनको merge करकर ranking मनाई गया है, जिसमें different तरह के research performance लिये गया है, different तरह के code से जुड़े हुए जो inputs हैं, उनको लिये गया है, society में किस तरह के impacts होते हैं, उसको फैदेवंद हो रहा है, हमारे रास्ट के लिए, अंतरास्टी इस्तर पर इनके basis पर ये ranking दी गई है, ये institute जो है अगर हम देखें तो जो 9th ranking पूरी दुनिया में cover करता है, यहां पे तकरीबन 12, 1207 government institution का comparison किया गया था, जहां हमारा CSR 9th rank पर आता है, ये जो भी survey है, जो भी data है guys, दोस्तों ये सिमागों institution की एक ranking है, सिमागों institution ranking जो है science evaluation resource के basis पर ये ranking देता है, और इस ranking के basis पर इंडिया 9th rank पर stand करता है, ये अगर हम दुनिया की बात करें, तो overall पूरी दुनिया में CSIR 75 rankings पर आता है, जहां 5,250 institutions पूरी दुनिया में study किये जाते हैं, किये गये हैं, इनके basis पर इंडिया 75th ranking पर stand करता है, ये रहा unit 1 से जुड़ा हुआ, science and psychology इंडिया से जो भी question बच सकते थे, इस topic को ध्यान दीजेगा, unit 2 पर आते हैं दोस्तों, energy में ऐसे कौन-कौन से concepts हैं, जहांपर current affairs में issues हैं, अगस्मन में, 3 तीन ऐसे नए contracts हैं, जो भारत ने sign किया ह nuclear power plant से जुड़ा हुआ, so three contract sign on nuclear power plant, यहांपर दोस्तों, आपको मैं बता दूँ कि भारत और रशिया के बीच में, एक meeting, at least meeting नहीं आप बोलिया, आप एक agreement बोलिये, जो पहली sign हो चुका है, जह sign जो हुआ है, वो किसके बीच में हुआ है, state-owned nuclear power corporation of India, और इस case NPCIL का, रशिया JSC Atom Troy Expert के बीच में हुआ है, जहांपर third stage में, जो कुडन कुलम nuclear power plant है, उसके लिए, यहां fuel और energy sources के लिए बात हुई है, जहां nuclear energy के तुरू भारत में energy generation की बात की गई है, Actually, अगर हम nuclear, अगर कुडन कुलम के बारे में बात करें दोस्तों, तो कुडन कुलम के लिए बहुत पहले ही deal हो चुका है, जो deal 1988 में हुआ है, उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थे, राजियू गांदी और सोवियत प्रेजडेंट मिखाईल गोवर्चो के बीच में, यह agreement बहुत पहले ही साई हो चुका है, जहां पर भारत में दो रियाक्टर बनाने की बात की गई थी, इस JSC Atomstroy, जो गुरूप है रशिया का, जो भारत की मदद कर रहा है, JSC Atomstroy, यहां पर दोस्तों क्या है, यहां पर एक foreign trade engineering company है, JSC Atomstroy, एक foreign trade engineering company है, जो की state corporation Rosa Tom की एक पर दुनिया में काम कर रहा है, जो इंटर गवर्मेंटल एग्रिमेंट हुआ है, जो मैंने बताया था आपको, रशिया और उस टाइंडिया गवीच में 1988 में, इसका पहला largest nuclear power station इंडिया में काम कर रहा है, सिंगल largest one, और इसके बारे में कहा जाए तो इसके अभी अभी इसमें एक टोटल 6 units है, जिमकी total capacity है 6000 MW of electricity, यह आप कह सकते हैं कि total 6 reactors एक तरह से लगाए गाए हैं, जिनमें हर reactor की छमता 1000 MW है, तो अभी तक है जो हम जिस आप से काम कर रहे हैं, और अगर फ्यूचर में बात करें दोस्तों, तो इस एक्सपेक्टेड किसकी जो capacity होगी, ज इस nuclear reactor से होगा, जैसा कि आप जानते होंगे कि जैतापुर nuclear power plant जहां पर फ्रांस भारत की help कर रहा है, वहां पर तकरीबन 9600 MW और इसके plus electricity generation की बात होई है, तो यह at least अगर हम बात करें, तो यह second largest nuclear power plant होगा, इंडा में energy generation capacity के base पर, नीती एक्षियन एजंडा क्या है दोस्त टारगेट डिसाइड किया 2019-2020 का, clean energy target I hope आप सब जानते हैं दोस्तों, जहां पर environment pollution बिलकुल भी नहीं होता है, शायद आपको पता होगा दोस्तों, यहां पर जो total भारत ने एक टारगेट डिसाइड किया renewable energy में, जहां 2022 तक भारत का टारगेट है दोस्तों, 175 GW electricity generate करने का, और ऐसा ऐसी कोशिश की जा रही है कि 100 GW electricity generation renewable energy से 2019-2020 तक जनरेट कर लिया जाए, इस तीन साल के एजिंडा में ऐसा क्या है, जो हम करने जा रहे हैं, जो हम करने जा रहे हैं, जो नीती आयोग का report है, जिस विसस पे काम होगा, इसके अंदर दोस्तों, क्या है, आप यह देख 32.5 GW wind power, 13.1 GW solar power, 4.3 GW small hydrative power plant और 8.1 GW biomass energy sources energy generation हो रहा है, अगर हम इसी की बात करें, दोस्तों, हमें इसको और ज्यादा develop करने के ज़रूरत है, इसको boost up करने के ज़रूरत है, जैसा कि नीती आयोग कह रहा है, यहां पर दोस्तों, जो state-owned solar energy corporation of India SECI है, इसको पूरी तरह से develop करना होगा, इसमें different, इसमें सबसे बड़ी चीज क्या है, कि जो हम energy generate कर रहे हैं, उसमें सबसे बड़ी चीज उसके storage की है, जो हम energy को store करेंगे, उसको हम किस तरह से store करेंगे, अगर हम energy को बढ़ाते जाते हैं, तो energy को storage की capacity, storage की भी technology हमें लानी पड़ेगी, अगले 3 सालो में हमें उसमें और जदा growth और जदा development करना पड़ेगा, जैसा कि समय की demand है, दूसरी चीज दोस्तों, जो renewable energy जो purchase obligation system है, इसको हमें और जदा boost up करना होगा, तो नीतियायोग में यह भी बोला गया है, कि renewable purchase obligation system को और strong करना होगा, जो renewable energy के market हो, at least बहुत बड़े market मर ले energy में आगे बढ़ते हो दोस्तों, UN ने uranium bank जो है open किया है, उस बारे में बात करते हैं, जबकि पहला uranium bank ही और स्थापित किया जा चुका है, International Atomic Energy Agency, जो कि UN की एक body है, पुरी दुनिया में nuclear watchdog की तरह काम करता है, इसने दोस्तों, UN global nuclear watchdog की तरह काम करता है, इसने एक uranium bank बनाया है कजाकिस्तान में, जो 29 दगर 2017 को decide हुआ, दूसरी चीज, इसके बीचे reason जो है, इसके बीचे reason यह है, कि यह discourage करेगा उन नए रास्टों को, जो nuclear fuel को enrich करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि जब हम वही nuclear energy को enrich करते हैं, उसी uranium के percentage को जब हम बढ़ाते हैं, तो उसी enrichment से हम atom bomb भ पढ़ी होंगी, या मेरे कभी lecture सुने होंगी, या कहीं आपने पढ़ा होगा तब को पता होगा, उसी uranium 235 को अगर 3 से 5% हम करते हैं, जो कि natural में, तकरीबन 0.7204 की आसपास होता है, उस 0.7204 uranium 235 को, जो कि natural uranium में पाया जाता है, जब आप enrich कर के 3% लाते हैं, तब इसका यू एक लिए 3% एनिचमेंट तक की बात की जा रही है, ताकि उस एलेक्रिसिटी का misuse ना किया जाए, इसलिए uranium बैंक की बात हुई है, यहां पर दोस्तों, अब देखों, यहां लो एंट्री एनिचमेंट अंदफ हो गया, जहां पर परसंटेज उनिचमेंट का कम होगा, कहां यहां पर यह है, इस्टन कजाकिस्तान में एक शहर है, ओसी कमान, यहां पर यह स्थापित किया गया है, अब यहां पर कुछ चीज़ें और हैं, जो आपको चाना चाहिए, रशिया है एक उपरेटेटेड ए सिमिलर बैंक, जह है न, 2010 से, जो की एक्जाक्ली वैसा है, जहां अब अधर कॉंट्रिडूशन तो इस्ट्रेंटिंग डगोबल नॉन फॉलिफिरेशन रिजीम, नॉन फॉलिफिरेशन एन पीटी के बारे में अगर जानते हैं, जो आप जानते होंगे, अभी इंडियास का मेंबर नहीं है, तो एन पीटी के जो भी नियम कानून है, जो र के लिए, ओके दोस्तों, आप ही हाली में एक आपको मैं इस बारे में बाता दूँ, इंटरनेशनल डे अगेंस्ट नुकलियर टेस्ट, जो है वो सेलिबरेट किया गया है, या एक तरह से आपके यह इसको डिसाइड किया गया है, यह डेट है दोस्तों, 29 अगस्त, ओके इस या नुकलियर एक्स्प्रोजन करते हैं, इनको ना किया जाए, जो कुछ ऐसे लेसंस हैं, जो शायद आप जानते होंगे कि रोसिमा नागसाकी में, जो दुनिया में सेट अप हो चुके हैं, इस तरह की चीज़ें सिर्फ इस जनरेशन को ही नहीं, जबकि आगे हमाली नसले बरबात कर देती हैं, इवन यहां पे पूरी कोशिश है कि प्रमोट करना है, पीस्फिल यूजस के लिए, पूरी दुनिया में सिक्योटी वर्डवाइट इसको मेंटीन करने के लिए, इंटरनेशनल ट्री आप नुकलियर टेस सेलिब्रेट किया गया है, इसकी सबसे रह ज चित रखा जा सके, इंटरनेशनल ट्री अगेंस्ट नुकलियर टेस्ट जो है दोस्तों, इसको जो इंसी जूटेड है, यह यूनाइटे डेशन जेनल असेंब्ली में 2009 में ही यह रिजोलुशन जो था, यह पहले ही पास कर लिया गया था, यह रिजोलुशन जो है सबसे पह अबजर्व किया गया, तो आप बिल्कुल याद एखेगा, 29 अगस्ट जो है यह जो हम इंटरनेशनल ट्री अगेंस्ट नुकलियर टेस्ट जो हम इस डे को डिसाइड करते हैं, इसके डिसाइड किया है, जिसके पेशे उदेश गया है कि नुकलियर इनरजी को पीसफुल प डिसाइड किया है, जिससओ दुनिया में वर्ल्ड बायो फ्यूल डे के नाम से जानते हैं 2017 में गतानेशनल बायो डिसल टेसाइड करते हैं अर। जो नहीं हैं जो नेचर मिलते हैं उनको यूज नहीं करते हैं उनको जलाने से पॉलूशन जादा होता है इसके बीज़ रीजन क्या है कि सबसे पहले इंजन जो था वो पीनट ऑईल की मदद से 1893 में सबसे पहले नो ने डीजल इंजन चलाया और जिसका सोर जो था वो पीनट ओयल था पीनट एक बायो फ्यूल है तो कि बायो फ्यूल का मत्दब होता है इस तरह के फ्यूल जहां पर तो कि इन से जो निकलने वाला carbon dioxide या pollution होता है वो काफी हद तक कम होता है अगर अगर आप energy का lecture कभी सुने हो या मेरा जानते हो तो मैंने चीज अपनी बुग में भी बताई है अगर वही फ्यूल जब कम temperature कम कम rate से जलता है यानि जब हम गाडियों को चलाते है दोस्तों तो कभ जो हमारी वहकिल होती वो slow rate से चलती है कभी fast rate से चलती है जब accelerator कम लेते हैं तो वही पेट्रोल डीजर होता है वो गंदी तरीके से जलता है और जब गंदी तरीके से फ्यूल जलता है दोस्तों तो pollution का level बहुत जादा होता है अगर उसी को हम accelerate करते है पलूशन के rate को बढ़ के लिए काफी हद तक यह बहतर है जो energy produce होती बायोडीजल दे कमशन से वहां लिखा गया approximately 90% of energy ऐसी है जो किसी petroleum product से निकलते उसके पिक्छा है 90% energy यहां भी generate होती है यानि पूरी तरह से equal नहीं है लेकिन 90% की equally हम यहां पर energy generate कर लेते हैं ओके आगे बात करते हैं यहां के अगर हम byproduct की बात करें इसमें methyl ester और glycerine type की चीजे निकलती है जिनको हम further biodiesel वेगरा में produce में हम कर सकते हैं इसके लावन को soap या साबून बगरा पनाने में भी किया जा सकता है तो biodiesel भाविश्य के लिए अल्टरनेटी फ्यूल है इसके बारे मताने की जूरती है अब आज कल biodiesel production के लिए बहुत जादा होते हैं अकर आपने 2017 का UPSC का paper दिया है तो आप जानते हैं कि 3rd generation biofuel में का question जहां पर Elguail कहते हैं इसको आप मेरी book में जाके पढ़ेगा एनरजी के chapter है मैंने इसको पूरी तरह से define किया है 1st generation, 2nd generation, 3rd generation, 4th generation biofuel तो Elguail जो है दोस्तों 3rd generation biofuel में आता है जैसे botryococcus, brownie, cyocytrium, इस तरह केल्गी के ना मैंने लिखे हुए है, chlorella, जो करीब उनके पूरे body weight में 70% जो होता है वो lipid constituent होता है और lipid में हम trans estrification procedure होता है जिस तो करने के बाद हम lipid को biodiesel में convert कर देते हैं और यह trans estrification process बहुत difficult process होता है बहुत इस यह sustainable method है तो बिल्कुल sustainable method है इसको बनाने में काफी दिक्कत आती है तो यह भी बात सही थी क्योंकि trans estrification process बहुत ही difficult process होता है यह question 2017 के प्रे मैं पुछा गया था और वहाँ उन्होंनों ने यह भी बोला था कि alga जो होते हैं सिर्फो ocean में ही होते हैं यह continent पर नहीं होते है य यह वो marine हो यानि continent से भी आप इसको यूज कर सकते हैं उस process का नाम जिससे डीजल बनाते हैं या बायो डीजल इस प्रॉसेसर से जैसे जैसे जट्रोफा है पोंगेमिया है यह ऐसे प्लांट है जो कि बायो डीजल पहोते हैं प्लांट है जिन से लिपिट लेकर हम उनसे trans estrification process कर यफ़ी only जान दयाता है तो यह थोड़ा ध्यां ठगना वर्च बाइफ्यल दे के बारे मैं आपको बता रहे हैं चल जलीज बॉरी पिछिरट किया है मैने आपको सारी छिज इहां बता दी है दू Gulap बीजल ने सबसे पहले पीनट ओयल के बेसिस पर जो उन्होंने इंजन चलाया था मैकनी कर इंजन उर्सी दे को ही हम लोगों ने सलिब्रेट किया है आगे बढ़ते हैं दोस्तों अच्छा ओप्शन है एक चीपर फ्यूल है और दूसी चीज एक इन्वार्मेंट के लिए बहुत ही बहतरीन फ्यूल है मैं आपको फिर बता रहा हूँ जो प्लांट डिराइफ फ्यूल होते हैं वो अच्छी तरह जलते हैं यारि उनसे प्लूशन काफी हद तक कम होता है गवर्मेंट ने निती आयोग ने स्टड़ी मनलब आटो मॉबाइल स्टांडर्ड को और अच्छा करने के लिए मनलब पेटूलिया आटे प्रट को देखने के लिए बोला चाइना जैसे कंट्री में मेथन आल का यूज बहुत जादा होता है तो हम इंडिया में इन चीज़ों को क्यों नहीं लाते हैं इवन इन चीज़ों को क्यों बूस्ट अपनी करते हैं आपको बता हूं दोस्तों इंडिया जो है मेथन आल को सौधी अरबिया और इरान से कहते हैं गैसोहॉल गैसोहॉल जो होता आप हमेशा जाद एकना यह गैसोलीन ओके गैसोलीन और प्लस एथनोल का मेक्चर होता है आप देखना मेरे बुक में में मैंचन किया हुआ जिन लोगों बुक पढ़ा है आज सारी चीज़े आपको समझ में आ रहे होंगी 90 पर सिंग और 10% ethanol के mixture को एक ideal gas of all बोलते हैं काफी लोग confused होते हैं हमारे इंदिया में gasoline यूज नहीं करते हैं gasoline की जगा हमारी इंदिया में हम petrol बोलते हैं तो वही बात होरी कि अगर हम ethanol 10% मिलाते हैं तो petrol जो होता है एक तरह सी catalyst की तरह काम करता है जिससे उसका octane number बढ़ जाता है, आप देखना मैंने बताया, octane number के basis पर ही petrol की grading होती है, इस पर science reporter पर भी बहुत अच्छा article रहा है, अगर अपने science reporter मेरा सुना हुआ है पूरी तरह से, तो आप समझ जाएंगे मैं कहना क्या चाता हूँ, methanol को देखो, gasoline जो है, methanol के साथ हम मिला कर उसको use करते हैं, low quantity देखो, आप को दी देखो, ethanol, methanol type of percentage से 10% ही रखते हैं, और यह road vehicles वगरा के लिए बहुत अच्छी blending है, और इस technology को हम commercial भी कर सकते हैं, और at least अगर हम देखें तो methanol एक तरह से diesel के substitute के रूप में आ सकते हैं, जो ग अगर अगर नमबर जादा है, आपको बताओ दोस्तों, जो petrol की quality होती है, आप बिल्कुल बुक पढ़िए, वो ऑक्टेन नमबर से चेक होता है, और जो diesel की होती है, वो C3 नमबर से चेक होता है, तो अगर आप 10 नमबर की बात हो रही है, इसका वाद पेट्रोल की quality बढ़ने की बात हो रही है, मेवरेंट आफ अंडरस्टैंडिंग जो हुआ है, साइन हुआ है, distribution of energy efficiency appliances के लिए, दोस्तों, आप सब जानते ह आज हम दो तरीके से energy को और ज्यादा spread करने की कोशिश कर रहे है, पहला जहाँ सरकार energy generation में काम कर रही है, और दूसरा जहाँ सरकार energy conservation में काम कर रही है, याईनि वही 108 का yellow वाला incondescent bulb आगे चलकर CFL हुआ, और आज वही CFL आगे चलकर LED हुआ, लाइट उतनी है, उससे जा जो मिनिस्ट्री आफ पावर के अंदर काम करता है, वह एक memoranda वहाल स्टेडिंग साइन हुई है, जो की OMC के साथ, यानि oil marketing companies के साथ हुआ है, जो ministry of petroleum में natural gas के अंदर आते हैं, यह क्या करेंगे, energy efficient appliances को distribute करेंगे, और इसके लिए देखो, उजाला इसकीम लाया गया है, और उ उजाला ना देकर उन्हा पूछा था, कि LED को boost up करने के लिए भारत में क्या प्रियास हो रहा है, तो वहां पे DELP, Domestic Efficient Lightning Program, और दूसरा उजाला, इन दोनों को merge करके, आपको mains का answer लिखना था, प्लीज इस वीडियो को आप धंग से सुनिए, यह वीडियो आपको पूरा mains म इसके साथ यह सारे के सारे LED बल्ब को आज डिस्टिब्यूट करती हैं, बहुत ही सस्ते रेट पे, उजाला इसकीम के बारे में, यहाँ पर थोड़ा साप को पता होगा, कि यह पूरी तरह से LED को boost up करने की कोशिश है, और यह तरह से बहुत सारी जो distribution companies की offices हैं, वहां पे भी इन चीज़ों को weekly heart या market लगा कर distribute किया जा रहा है, तो आपके पैसे नहीं है, आप वीकर सेक्शन में हैं, तो आपके जो लेट सिटी बिल होगी, उसमें 10 या 12 सेगमेंट में, अगर मालो आपके 200 रुपए का LED बल्ब होता है, तो 10 महीं है, यानी 20 रुपए कर आपको आपक को आप पचा सकते हैं, और आपकी लेट सिटी बिल भी कमाएगी, और रास की लेट सिटी बचेगी, 2022 में रूफ टॉप सोलर प्रोजेट्स को जादा से जादा एक टार्केट बना कर लाया गया है, जैसा कि आप लोग को बताओ, दोस्तों, बहुत सारे ऐसे जगे हैं, जहा जनरेट करने की बात की गई है, और जो चमता हम पूरी कर सकते हैं, 60 GW जो होगा वो नॉर्मल यूटिलिटी से आएगा, और तकरीबन क्या रहे हैं, 40 GW हम रूफ टॉप सोलर इंस्टॉलेशन करकर छट के ऊपर लगा कर लैंड की बात नहीं कर रहे हैं, वो वाला तो तरी आपने सेफरन रिवालुशन का भी नाम दिया है, वो पूरी दर से सफल करने की कोशिश की जाएगी, इसमें एक अल्टरनेटिव एक तरीके से ग्रिट कनेक्शन की बात हो रहा है, जो सरकार आप वो ग्रिट कनेक्शन देगा, यहां पर भी आपके पेपर पे कोशिन इसके बारे में ज्यादा कुछ जानने के जरुका भी नहीं है, इसका मार्केट प्रोटेशल के लिए इतना बहुत है, यहां पर कोशिश करने है कि जो इलेक्रिसिटी होगी, उसको हम कंजर्व करें ताकि इलेक्रिसिटी बरबाद ना हो, इसके लाब दोस्तों, जो डिफर इवन की गलतियों से हुए हैं, इन से जो रेडी एशन्स निकलते हैं, दोस्तों, यह रेडी एशन्स आप यह माँ सोचेगा, कि सिरफ हमारे लिए नुफसान करते हैं, इवन इंस रेडी एशन्स के फाइदे भी हैं, क्या बत आपके पेपर में इस तरह की कोशन आजाए कि एक रिडिएशन टेकनोलजी का जो डेवलपेंड, इवन भारत में जो कई डिपार्टमेंट हैं, कई ऐसे सेंटर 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 जो काम करते हैं, इन रिडिएशन को जनरेट कर इनको डिफरेंट तरीके इनकी पॉजिटिव यूजस में भी लाते हैं, क्या है वो चीज, उसक विक्सित किया है विक्सित किया है फ़लों को सब्सक्राइब करने के लिए डिफरेंट थारा के हाईजिंग कंडिशन को बचाने के लिए ताकि फूद और अग्रीकल्चर प्रड़क्स को हम रेडियेशन के तवारा बचा सके वो डिटोरी और ना हो उनमें कोई बैक्टिदिल है हाफुल बैक्टिरिया वायरस इंसेक्ट पेस्ट है उसको हम एलिमिनेट भी कर लेंगे उनको हम इनक्टिव कर देगे और कोल्ड और क्लीन प्रॉसेश जहां पर तंप्रेशर की ज़रत पढ़ती कम करने की इस तरह के स्टोरेज की ज़रत नहीं पड़ेगी और हम पूरी जनवरी मन्त का साइंस एपोर्टर जरूर सुनियेगा यह ऐसा एक सोलर सिस्टम में जो तकरीबन जहां पर सेवन अर्थ साइस के प्लैनेट से और यह हमारे हमारी प्रित्वी से तकरीबन 40 लाइट यह दूर है और यहां पर यह डिफरेंट तरह के जो सेवन जो अर्थ 2017 का Yearly Concrete है तक आरस्स वनेच के बारे आप आम जाते हैं आप सब जानते हैं जिसको हम आज इंडिया में ना के नाम से भी जानते हैं इसका पुरा नहैं नाम है नाविट में ईंडियं कॉंस्टलेशन जी और सिसम नाम से आ४ पूराा नम ऑन जा आखयon चडरुन पर ना वी भारत की बाँडरी के बाहर तक्रीबं 1,800-1,500 किलोमेटर का एरिया, यह जो लैंड वाला एरिया आप देख रहे हैं, आप समझ रहे हैं, मैं कौन से पीक्छर को बता रहा हूं, यहां तक्रीबं 10 मीटर रिजोलूशन पर और यह जो ओशन वाले एरिया है, यहां तक्रीबं 20 50-meter resolution से हमारी इंडिया को देखेगा और उनकी एक GPS सिस्टम देगा एक help करेगा जो इंडिया की safety और security के लिए बहुत ज्यादा होगा इस तरह की ज़रत हमें कार्गिल बार के समय थी दोस्तों हमने नाव स्टार एक अमेरिका का GPS है उसकी help मागी थी हमने यूएस से इस समय उस इसका data देने से मना कर दिया था fine तो भारत उसका में के बाद भारत को समझ में है कि भारत को इस तरह के GPS की जुरत है और भारत ने अचीव भी किया है आगे दोस्तों उसमें आयरनसस 1A जो पहला satellite था जो हमने भेजा था उसमें कुछ गरवड़ी आ जाने के विसे हमने उसक सक्सेस्पुल नहीं हुआ था बात में वो भी सक्सेस्पुल हो गया है आज हमने वनेच को सक्सेस्पुल कर लिया है इसके बारे बात करते हैं इंग्या का 8th navigation satellite है मैंने पूरी background आपको दे दी है साथ भीजने के बाद 1A को replace करने के लिए वनेच को भीजा गया था इसमें इ जिसको PSLV C39 की मदद से भीजा गया था तो यह पूरी तरह से अंसक्सेस्पुल था इसके बारे मैं UPSC को बिल्कुल भी पूछने के जुरत नहीं है और पूछेगा भी नहीं इस तो यह पूरी तरह से आपको सुझ जा गया है यह अच्छली जो आगे फ्यूचरियों में और बाकी जो आगे फ्यूचरियों में फेज़े जाएंगे सबका लाइफिस्पैन दस साल मिनिमम है और यहां भी मैंने बोल दिया आइनसेस 1A को रिप्लेस करने के लिए ज्योंकि 1A में दोस्तों रुबूइडियम एटॉमी क्लॉक जो है वो फेल हो गया था इसलिए 1A को रिप्लेस करने के लिए 1A की जुरूरत पड़ी थी अटॉमी क्लॉक होता क्या है छोटा से मैं आपको बता दूँ दोस्तों जी पीएस के केस में आपको बताऊं कुछ चीजे हैं अगर आप ठीयरी अफ रिलेटिविटी को समझते हैं तो उस कंसेट के थू यह जो आइंसे यह ऐसी चीज है जो कि समय के साथ होता कि जब हम जीपीएस को यूज करते हैं तो हर दिन जीपीएस में क्या होता है एक टाइम पर जाके समय को सेट करना पड़ता है नहीं तो ऐसा होगा कि आज जो लोकेशन मेरा मालों सेक्टर 74 दे रहा है कल यही जगे सेक्टर 74 मों के हम थोड़ा बगल सिफ्ट हो जाएगा तो उतना एरिया जो हमारा जो मिसगाइड हो जाता है जो जीपीएस में जो सिगनल या लोकेशन तिने में दिखकात आती है तो हमेशों से सेटिंग करनी होती है तो मेरा कहने का वाद है अटामी क्लॉक क्या होता है यह प्रॉपर जीप दोस्तों बारे में लिखा भी कि क्लॉक्स अर इंपॉर्टेंट तो प्रवाइड पोजिशनल डेटा इसके पीचे पूरा जो साटलाइट का कॉंस्टिलेशन का खर्चा है रूपीज 1420 करों यानी 1420 करों रूपीज का एक्सपेंडीचर है इसमें वनेच के बाद आगे साटलाइट के बारे में ये एक अर्थ आप्जर्वीट्री साटलाइट से अगर आपने निसार प्रोजेट का नाम भी सुना होगा तो बहुत ही इंपॉर्डेंट है नासा इसरो सिंथेटीक परचा रडार जिसको भी अर्थ आगे पढ़ने वाले हैं च्योंकि यह भी 2021 के पस-पस काम करेगा और बहुत ही अच्छे रजल देने वाला है जो नास और इसलों मिलकर काम कर रहा है इसमें सबसे बड़ी चीज क्या है दोस्तों कि हाइपर स्पेक्टल इमेजिंग सैटलाइट में ऑप्टिकल इमेजिंग डिटेक्टर अरे लगाए गया है अरे क्या होता इसे फाइदा क्या होने वाले है डेफिट क्या होने अच्छी तरह समझ सकते कि अर्थ पे किस तरह की एक्टिविटी या किस तरह की चीजें चल रही है एक बहुत ही अनोखी चीज हुई है दोस्तों अगर आप देखो अमूमन जब हम PSLV और GSLV की बात करते हैं तो हम ऐसे फ्यूइल या प्रोपैलेंट की बात करते हैं जैसे HTPB, Hydroxy Terminated Polybutadiene, जैसे UDMH, Unsymmetrical Dimethyl Hydrazine और प्लस इसके लावा जो ऑक्सीडाइजर यूज़ करते हैं नाइट्रोजन, टेट्राओकसाइड इन सब चीजों को हम यूज़ करते हैं जो हम PSLV और GSLV में प्रियोग में लेकिन यहां पर आपको मैं बता हूँ यह जो फ्यूइल है यह प्रोपैलेंट से यहां पर वाटर को यूज़ किया गया है तो यह अपने आप में बहुत ही अनोखा है आप शाइद प्रोपैलेंट जानते हों कि दोस्तों प्रोपैलेंट फ्यूइल और OXIDIZER को मिलाकर बो लॉंच वहिकल में फ्यूइल के साथ OXIDIZER भी होता है ताकि OXIDIZER हमेशा OXIDIZER उपर मिलता है और फ्यूइल हमेशा जलता रहे है आप लोगों शाइद पता हो कि हम लोगों ने चोटे पर किया कि एक्सपरिमेंट हम लोग की बुक में पढ़ाय जाता था कि OXIDIZER इस नेस पुर्डू यूनिवस्टी पुर्डू यूनिवस्टी जो US की है उसने डिजाइन और टेस्ट किया एक माइक्रो प्रपल्शन सिस्टम जहां पर लिक्विड वाटर को as a propellant यूज किया गया है किसी और बिट में एक छोटे से सैटलाइट को जिसका नाम Qubesat है तो अगर चैनल यूज किया गया है उसमें FEMTA करके थ्रस्टर को लगाया गया है ट्रस्टर के होते हैं जब साटलाइट को ओरबिट में लगा हैं तो एक और बिट से दूसरे ओरबिट पर बस्टर होते हैं जो उसको थोड़ा सा धबार आथे यूनि पुष करते तो जो फेंटा जो macamड़ को से हम चोटी से Reciclum, आप जानते हो रहा है होल्स हो सब्सक्राइब कर दें मारे चैल कि दुभर को दिजिए पानी सब्सक्राइब कीð झाही चैल कपड़ कर मैं चाशीए रहा है क its अृपलरी एक्षट्र पर के थ्रू होता है एकटम 발 apteak hall exemptым थे खान जेत हैं तो यह क्यूब सैड या देखना दोस्तों बहुत ही अनोखा सैटलाइट है जहाँ वाटर एज़ प्रोपैलेंट यूस किया गया है आते हैं दोस्तों जो मैं आपको बता रहा था इस साल के लिए इस मोस्त इंपॉर्टेंट कोशन आ चुका है तो यह प्रोजेक्ट बहुत ही मैं आसे चार जल पहले बना चुका हूँ और निसार को बहुत ही बहतरीन तरीका सिर्फ 40-50 मिनेट का वीडियो है जो मैंने वहां कराया हुआ है ओके फिलाल यहां शौर्ट में आते हैं निसार प्रोजेक्ट का पूरा नाम है नासा इसरो सिंदटी का पचरडार 2021 में इसे लगाने की बात हो रही है फिलाल नासा इसरो मिलकर 2008 से ही पिस्फुल परपस के लिए काम कर रहा है आपको बताओं दोस्तों जो भारत ने चंद्रियान वन भेजा था उस चंद्रियान वन प्रोजेट में नासा ने भी भारत की हेल्प की थी और इंडिया और नासा के बीच में जो कगार है जो कोपरेशन से जो अरेजमेंट है वो वैलिड है तिल 2034 तक दोनों मिल जुलकर इस पीस में रिसर्च करेंगे सबसे पहली बाताओं नासा इसरो सिंदेटी के पच्छा रिडार में कुछ चीजें अमेरिका बनाने वाला है कुछ चीजें इंडिया बनाने इसलिए इसको दो फ्रिक्वेंसी का ट्रांसपॉंडर या डूवल फ्रिक्वेंसी बोला जाता है इसमें हम डिफरेंट दरह के रिमोट सेंसिंग आप्जर्वेशन करते हैं अर्थ के नेचुरल प्रॉसेस को समझने में क्योंकि अर्थ आप्जर्वेटरी सेटलाइट होग इसके लावा कोलाप्स हो रहा है इवन यहां तक कहते हैं दोस्तों यह इतना सुफेस्टिकेटेड होगा एक बहुत ही इंटरस्टिंग न्यूस है जहां भारत में भी अभी काम करना सुरू किया है बहुत ही बड़े-बड़े विजन्स लेकर आया है जिसकी बात करते हैं हम चाहिन के गांटम सतलाइट की चाहिनाने क्वांटम सैटलाइट यूज किया है और जिसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों अब किस चाहिना के सैटलाइट को के डेटा को जो कमिनिकेश्य इंफरमेशन या कोई बी डेटा यूज करते हैं इनको है करना मुसकी नाम से भी जानते हैं, Chinese researchers जो हैं, जो actually जो project लेकर आये हैं, quantum satellite और इस तरह की चीज़ों को develop करने के लिए, उसका नाम है quantum experiment at space scale, again I repeat, quantum experiment at space scale, जिसको Q-U-E-S project के नाम से भी जानते हैं, अब ये पूरी तरह से available है, और जो transmit करता है messages वगरा को space से अर्थ में, और पूरी तरह से स सुरक्षी तरीके से data को भेजता है, यहां पर जो data भेजा गहता है, दोस्तों वहां पर quantum key होते हैm, quantum light की unit होते हैं, तो quanta यानि light beam जो होता है, उसके तूरू data transfer किया जाता है, light beam का मदलब हम कहते है photon, यहां पर जो data transfer किया जाता है, का medium जो होता है quantum की distribution के द्वारा यानि photon के द्वारा हम यानि light की unit के द्वारा हम data को transfer करते हैं जिसको hack कर पाना नमुम्किन है QKD जो है quantum की distribution जो है इसमें दो distant users होते हैं जिनके मदद से काम करते हैं one एक time padding option होता है जो encrypt करके data को भेजता है और दूसरा उसको decrypt करने वाला था यानि अगर आप coding और decoding समझ सकते हैं simple भाशा में तो वो term मैं use कर रहा हूँ और यह ऐसा encryption है जिसको unbreakable है यानि कोई भी बीच में नहीं ले सकता है नहीं सुन सकता है और इस तरह की चीज़े साइबर सिक्योरिटी में काफी बेहतर होंगी किसी भी country का data पूरी तरह से सेफ रहेगा communication unit 4 में आते हैं जिसका chapter का नाम है unit का नाम है information communication technology short में मैंने इसे ICT के नाम से लिखा है यहां पर दोस्तों committee एक बनाई गई है भारत में data को protect करने के लिए जो union ministry of electronics and information technology जिसके लिए इस committee को बनाने के लिए मंदब कारी किया है जिसका जो head है जो committee का जो सुप्रीम कोड के judge है जस्टिस बी एन स्री किष्णा को इसका head बनाया गया है और इसी के द्वारा data production bill लाया जाएगा यहां पर भारत क्या कर रहा है जो हमारे data है आज समय के साथ data और बढ़ते जा रहे हैं बढ़ते जा रहे हैं बढ़ते जा रहे हैं आज देको अधार हो गया digital locker हो गया सब कुछ internet पे हमारे data बढ़ते जा रहे है उन data को protection करने के लिए बिल लाएगा यह कृष्ण कमिटी जो है जो data हमारा बढ़ता जा रहा है जिसमें सारे information रखे जाते हैं इंटरनेट पर उसे हम बिग data के नाम से जाते हैं यानि large volume of data यह structured data भी है और unstructured data भी है और यह जो है एक तरह का data analytics center बनाने की बात किया गा जो हमारे रास्ट में होगा और जहां पर क्या होगा जो national data sharing accessibility policy 2012 को follow करेगा तो यह थोड़ा याद देखना big data management policy इसके लिए आ चुकी है और यहाँ पर भारत में जो भी है national informatic centers जो है वो इन चीजों को इसके लिए काम कर रहा है इरकम portal launch जहां पर digital money, digital धन इस तरह की बात हो रही है वहाँ पर आप खुछ जानते हैं भी मैं आपकी बात हो रही है वहाँ पर इरकम भी एक नया term लाया गया है तो आप याद रखेगा दोस्तों इरकम एक portal है जो launch किया गया है जो इरास्टिय किसान एग्री मंडी इसका प जाएचने का एक जरीया है एक तरीका है ताकि market को मतलब पूरी तरह से farmers को अच्छी तरह से बेनिफिट मिल सके यहनि इसका परफस है कि connect करना farmers को एक छोटे से village को बड़े से market को है ना internet के माधियम से आप कहलो पूरी दुनिया के market को connect करने में मदद करेगा यह डिजिटल जो साथ साथ farmer को बहुत सारे public sector units को civil suppliers को और buyers को एक single window platform से connect करेगा यह रखम सेंटर जो होगा यह throughout the country काम करेगा और एक phase manner में धीरे धीरे यह हम इसको बढ़ाते जाएंगे online sell को और बढ़ाते जाएंगे और यहां पूरा का पूरा जो मेड़ा जो मेड़ा प्यमेंट होगा आगे बढ़ा दोस्तों इंडिया का पहला internet of things policy जो है जो बनाई जाई है और जिस पे news भी रहा है जिस पे काम कर रहे हैं आगे 2020 में बहुत अच्छे result आने वाले हैं जो की एक तरह से smart India या digital India का concept है internet of things IOT को लेकर बहुत सारे issues है इसके बारे में आप देखेगा इसके बार इसका में इंडिया में आयोटी को इंडस्टी के साथ करनेक करना है और तकरीबन इंडिया में जो benefit है डॉलर के respect में जो earning है वो यूज डॉलर 15 बिलियन के असपर 2020 तक बढ़ा देने की बात हो रही है और यहां पर एक इंडियन फोरम भी बना गया है जहां पर कहा जा रहा ह है कि 2020 तक इवन करेंट अगर रेट से अगर देखा जाये तो तकरीबन देखे इस इस हीसों में बढ़ भी देता हूं कि आयोटी इंडस्टी इंडिया तो रीज दा मार्क आफ यूज डॉलर 15 बिलियन बाई 2020 बाई इंडिया का पहला पॉलसी भी बनाएगा है इंटरेट आफ धिंग्स को लेकर और यह पहली पॉलसी जो है वो हमारे इंडिया में स्मार्ट सीदी प्रोजेक्ट और डिजिटल इंडिया प्रोग्राम को बूस्ट अप करेगा इसके बारे में आप आप अप्जेक्टिव में जो भी इंफर्मेशन था मैंने आपको बता दिया है इसका पूरी प्लैनिंग जो आपको बता चुगा हूँ वो डाइटी ही कर रहा है डिफेंट तरह के रिसर्च के साथ को लेकर भारत में और यह पॉलसी जो आई दोस्तों बेनफिट होगा डूटी फ्री होगा और यह एविलोबल होगा रा मटीरियल लगरा के लिए जिससे आयोटी डिवाइस को बजादा से जादा बनाया जा सके और डिफेंट और इसमें मदद करेगा इंटरनेट आफ थिंग्स को बूस्ट अप करने के लिए और इसको पूरी गरीयत सी कंपनी जो बता रही है कि मैं आयोटी तहली कंपनी हूँ जो भारत में घ्राउंड लेवल पर काम कर रहा हूँ और यह इस में आट्रों जो है इसने बनाया है जो एक इस ने बनाया है उसका नाम है ट्रॉन एक स्टश डे आर ओ और एक साट दोस्तों एक यह हमारी life को काफी easy बनाएगा हमारी life को बहुती smart बनाएगा ट्रांसेक्स की बात करें तो एक intelligent ecosystem है जो different तरह के ranges पर हमें connect करेगा different तरह के devices की मदद से Tronics के बात करें तो Tronics भी कई तरह के कई level पर काम करेगा Tronics भी जो होगा एक टो Tronics परसनल है जैसे Tronics जो है वो Tronics परसनल है एक रोनेक्स हेल्ट है एक है Tronics home एक है Tronics infrastructure यारी इंफ्रा से लेकर है अपाट वो ती Tronics परसनल जो है वो किस तरह के ओफर करेगा यह परसनलाइज एंटर्टेन्मेंट के लिए होगा क्योंकि परसनल है आयोटी के थू करेंट करेंगा इंटरनेट आफ तेंग्स को जिसमें ट्रेवल शॉपिंग फाइनशियल हेल्थ इवेंट क्या करेंगा अब सबस्क्राइब अब सबस्क्राइब अब इस तोर करने वाला है और एवरी मुमेंट अफ टाम यू के एक्सेस कर सकते हैं आप आसानी से इसको एकसेस कर सकते हैं प्रांसेकस होम के बारें बात करें तो यह एक कंट्रोल लॉटकिंग मैकनिजम है जो डिफरेंट तरह की सीक्योटी अपडेट देगा हमारे घर के अंदर different तरह के appliances है जो water key services है electricity services है, payment modules है वहाँ पे IoT बहतरन तरीके से काम करेगा internet of things प्रांसर के infrastructure के बारे बात करें यह B2B system है, business to business जहां share to share की बात हो रही है, market की बात हो रही है यह AI assisted system है जो cover करेगा और monitor करेगा different तरह के management services को आगे बात करते है ICT figure 2017 information and communication technology 2017 का क्या data आया है 2017 में इस दोस्तों, इंडिया और चाइना दुनिया में ऐसे country है जहां तकरीबन 39% या तकरीबन आप कहलो 8-30 million young people worldwide okay, worldwide information and communication technology का यूज़ रहे दुनिया में तकरीबन 40% लोग जो ICT का यूज़ कर रहे हैं वो इंडिया और चाइना में रहते हैं और international level पर information communication technology को control करने के लिए जो body है उसका नाम है International Telecommunication Union ITU इसकी भी अस्थापना एक तरह से UN नहीं की है ओके दोस्तों अब आगे बात करते हैं तो इसको देखते हुए sufficient increase in broadband access और बढ़ाने की बात हो रही है subscription चाइना को लेकर least developed countries में भी इसकी बात हो रही है फिलाल इसमें ऐसा कोई भी data नहीं है जिसके बारे में आपको बताया जाए जो आपके exam के लिए important हो सकता हो एक information आपको ज़रूर बताऊंगा यहाँ पर कोशिश यह हो रही है कि high speed fix broadband subscriptions जो है developing countries में उसको बढ़ाया जाए 2017 में जो एक report है दोस्तों कि अगर हम global internet penetration rate को देखें तो men जहाँ पर 50.9% के आसपर यूज करते हैं female वही पर 44.9% दा women internet को यूज कर यानि कहने का मलब है men जो users हैं पूरी दुनिया में internet के वह जादा है आगे बढ़ते हैं free new age email services यह information रहा है जैसे कर पूस्दे गवर्ण आपकी एक्जामे की किस state ने या किस तीम ने अभी रिसेंट्ली जो है free email services लाया तो यह याद रखना राजस्थान में वसंद्रा राजे गवर्मेंट ने 2017 में email evolved facility every citizens के लिए अपने state में उपलब्ध कराया है आगे बात करते हैं project brainwave के बारे में project brainwave क्या है दोस्तों Microsoft ने project brainwave को launch किया है एक deep learning acceleration platform है जो पूरी तरह से real time artificial intelligence पर काम करेगा जैसे सूफिया एक तरह का artificial intelligence है तो भारत में artificial intelligence से लिए काम करने के लिए project brainwave लाया गया है जिसे Microsoft लेकर लाया है अगर यह objective होता है तो इसे आप टिक कर दीजेगा यह project brainwave के बारे में एक लाइन और याद देखेगा है यह एक FPGA है तो project brainwave क्या है एक तरह का FPGA FPGA क्या होता है field programmable gate array field programmable gate array एक infrastructure है जो यह काम करता है इसके बारे में याद रखिएगा आगे बढ़ते है National Highway Authority of India ने लाँच किया है mobile app My Fast Tech and Fast Tech Partner फिलल इस पे कोई बहुत ऑथन्टी कोशनी बनता है इसमें radio frequency identification का यूज किया जाता है तो से radio frequency identification ही reader का यूज करते है जब हम कोई बार कोड या जब मार्केट से कोई सामान करें जब आप बिक बजार जाए या कहीं जाए यह ना सिंदल्वाल जाएगे तो वहाँ पर जो जो कोड़ी होती exactly यहां पर आपको एक प्लास्टिक मिलेगा प्लास्टिक मतलब यह कहलो कि क्या सकते है जैसाया आपके पास पास बॉट्पोर्ट्थर होते हैं जासे आपके पास काड के तग की तरह होगा और उसमे मीजिहें आप यह kupon जो भी क्यों आपके तो उसका देडा हम कखी ह影片 काट अपक सकते आपका मोबाईल फोन आपका पूरा का कार्ड होगा आगे बात करते हैं, डिफेंस टेक्नोलिटी में ऐसे कौन काउस चीजे हैं, जो न्यूस भरी हैं, और अब मैंने आपको हमेशा बोला है कि डिफेंस पे जो भी कोशन आते हैं, वो जनरली करेंड अफेर्स पे बेस होते हैं, आईसी जी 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 सारिया जो है, जो है वो कमिशन काउस पर है, उस पर आधारित है, इसको जादा जानने के जूरद नहीं है, इसके बारे में एक चुसदर जार जादेखिएगा, इसमें ट्विन इंजन है, और लाइट हेली कॉस्टर को लेकर चलता है, और दूसरी चीज इसका जो फाइव हाई-स्पीड बोर्ट्स हैं, ज प्राइवेट मिसाइल प्रोडक्शन फैसलिटी जो भारत में सुरू हुआ है जिसको है इनागरेट किया गया है जो की तेलंगाना का एक तरह से अगरे बात करते हैं इंदिया का कल्यानी ग्रूप और इसराइल का राफल करने लिए प्रॉप करने करते हैं जैसे कि आप hatırक्राइब आगे बढ़ते हैं जैसे कि आपड़ों और के रिमोट ओपरेटिया猜़्सिस्तो और होन पहिकिल बना रहे हैं। इस तरह के चीज़ों को बनाने की कोशिश भारत में की जा रही है। आगे बात करते हैं नाविका सागर परीक्रमा। बारे बात करें। तो यह प्रोजेक्ट जो हैं पूरी तरह से। यह व्मन ऑफिसर्स हैं जो बोटिंग होती हैं। आप मेराइन इंजीरिंग को समझते हैं तो आप समझते होंगे कि बोर्टिंग होती है यह लोग पूरा का पूरा ओशन के अंदर होते हैं पूरा एक मतलब एक ट्रायल होता है इसके बारे में सबसे यूनिक चीज क्या है कि नाविका सागर परिक्रमा यह पूरी तरह से फीमे जो इसके इसके बिलता जो वेसल जो यूज किया था उसका नम आएएनस महादी था तो इसके बारे में यह तरह से नारी शक्ति को लेकर इक तरह की बात है तो नाविका सागर परिक्रमा याद रहेगा यह वीमेन ओपरेटेड वेसल था पूरी तरह से इसमें कोई भी मेल न तो वीबंद्ट शेक्सशक्ति करण की बात है, Indian Try Services exercises यहां में इंडिया, रश्या के बीच में यहें ट्राइ सर्विसेज रहा था, जो आर्मी, नेवी, एर फोस, तीनों के लिए हैं 2017 में किया गया, यह exercise जो है विद फारें कंट्री के साथ मिल्डूल के हमेशा भारत कर रहा ह इंद्रा एकसर्साईज दो हजार सत्रह में इस तरह का, नैनो टिकनोली वैडिक जूड़ए गए है उसे कौन से कोशन है, जो यूनिट 6 से हैं तो हाँ पर बात करते हैं, एक टास्पोर्स है जो आर्टिविशल इंटेलिजन्स के लिए बनाया गया है, जिसको बनाया है Commerce and Industry Ministry, Shri Mati, Nirmala, Sita Raman, Commerce Industry Ministry, इन्हों एक Task Force बनाया है, जो की Artificial Intelligence को काफी हद तक ग्रोथ करने के लिए, जिसके उसे इंडिया का Economic Transformation, यानि Economic Sector को काफी हद तक बूस्ट अप किया जा सके, इसके अंदर जो है, जैसे Big Data को और ज्यादा पावरफुल बनाना, High Computing Capacity करना, Artificial Intelligence में और ज्यादा काम करना, इनलिटिक्स है, Industry 4.0 का इम है दोस्तों, Digitalize Manufacturing Sector है, जो भी Manufacturing Sector है, जो काफी तरह से Dislize करना, और Artificial Intelligence के थूँ हमें Connect करना, यह पूरा का पूरा जिसके जो Members है, जो मिल जूलकर काम कर रहा है, यानि कौन कौन से से Department है, तो नीती आयोगी इसके लिए काम कर रहा है, Ministry of Electronics and Information Technologies के लिए काम कर रहा है, Department of Science and Technology के लिए काम कर रहा है, UID यानि आधार और DRDO, यह पू लाटिंग है, Climate Change के लिए and Prevent Pollution, है ना, Pollution को बदब रोपने के लिए, इनको हम यूज कर सकते हैं, जैसे कर हम बात करें, तो globally बहुत सारे साइंटेस्स हैं, जो different तरह के नैनो माटिरियल, नैनो धातुआ वगरा बना रहे हैं, that can effectively help reduce carbon dioxide from the air, और एक तरह से जो बायरेमेडि कोशन 2017 में, माइक्रो रेमेडियेशन के नाम से पूछा था, जहां पे पूछा था, कि माइक्रो ऑर्गनिजम जो होते हैं, वह हैवी मेटल को डिकम्पोस करते हैं, पूरी तरह से गलत था, तो यहां पी जैसे डाइज हैं, और स्पिल्स हैं, इन सब को हम नैनो माटिरियल क के मदद से हम ठीक कर सकते हैं, बायरेमीडियेशन कर सकते हैं, फॉलूशन जो होते हैं, वहाँ पर जो लिविंग अल्रीजम से यूस करते हैं, तो इस तरह की चीज़ celebrities, जो हैं, नैनो टेकॉलो जैसे हम क्ञें, जो हैं धनके हैं बाइज नैनो माटिरियल में झाहिन के य एक तरह का chemical reactivity, electronic properties और anti-microvol activity को चेक नैनो material की मदद से हम कर सकते हैं. तो वही बेयाँ पर बोला जा रहा है कि हम combating carbon emission को harvest कर सकते हैं, यानि कम कर सकते हैं, water को clean कर सकते हैं, दोस्तों, water clean कर सकते हैं, बायो degradation process को हम fast कर सकते हैं, नैनो material की मदद से, तो यानि environment में nanotechnology का महत्त जो है, वो भी अच्छा कासा boost up हुआ है. दुनिया का सबसे छोटा surgical robot है, जो बनाया गया है, जिसका नाम है, दोस्तों, versus, तो अगर पूछाएं कि हाली में versus जो news में रहा है, वो क्या है? V-E-R-S-I-U-S, तो versus जो है दुनिया का सबसे छोटा surgical robot है, जो बनाया गया है, और यह पूरी तरह से 3D screen अधारित है, और यह पूरी तरह से हमारे शरीर में काम करता है, एक तरह से यह होता कि एक छोटा सा incision हमारी body में होता है generally, और उसके तरह यह body के अंदर जाकर, यानि एक open invasive surgery करनी के जुरत नहीं है, नॉर्मल surgery में होता है, हमारी body का पूरा portion cut होता है, फिर doctor operate करता, organ को बाहर निकालता है, यह चीज़ा इसमें नहीं है, इसमें benefit किया है दोस्तों, इसके अंदर क्या होता है, छोटा सा nano type का nano surgical robot होगा, body के अंदर जाएगा, टारगेटिंग कर प्रॉपर साइट्स पर जाकर हमारे ड्रग वगरा को टारगेट कर सकता है, तो वर्सियस याद रखना, वर्सियस आपके paper के लिए, कोशन हो सकता है, इस टम को थोड़ा सा ध्यान एक तो आपको विजय याद रखना पड़ेगा, इस साल सरोगेट काउ, जिसका एक नाम है विजय तो इंडिया का पहला जो काफ है, जो बच्छडा है, जो बॉड़न हुआ है, सरोगेट काउ से, उसका नाम क्या है तो विजय है, जो हमने इंडिया में हाली में बनाया है, और ये इन विट्रो फर्टलाइशन के एक अच्छा खासा उदाहरन है, ये एक तरह से मोब लबरोटरी है, जिस मोबाईल लबरोटरी के तो वारा इस सरोगेसी को मतलब जन्रेट किया गया है और एक काफ बनाए गया है, जो जो पुने हैं, इंदपुर पुने महरास्ता में ये काम किया गया है, इसके पहले भी इस तरह की कोशिशें भारत में हो चुकी है, जिसके बहुत ही पॉपुलर एक इस जूट है नेशनल डेरी रिस जूट शाद आपको बता होगा इंडिया का पहला जो क्लोन बना था जो बफैलो था वो यहीं पर बनाए गया करनाल हरियाना में फिलाल यह अगली कोशिश है जहां पर हमने काउ के मतलब काफ यानी बच्रे को हमने स इसका नाम वीजय रखा गया है तो आप इसको कन्फूज मत कीज़े का वीजय क्या है एक ड्राफट गाइडलाइन है जो स्टेम सेल रिसर्च के लिए है थोड़ा सा याद रखना च्योंकि स्टेम सेल के मिस्यूज इस हो सकते हैं स्टेम सेल को लेके बहुत सारी कंट्रोव करेंगे इंडियन कॉंसिल अब मेडिकल रिसर्ज आइसी अमार जो है वो डिपार्टमेंट अपार्ट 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 कॉली के साथ मिलकर काम कर रहा है रिसंटी और इन चीजों को लेकर एक ग्राफ्ट गाइडलाइन लाया गया इस्टेम सेल की टेकनिकल पार्ट को में हैं नहीं ले रहा हूँ सिर इसके अंदर एक कंडिक्र क्या है जो सकता है उनित 9 में आते हैं हीलथ- tidak बात करते हैं ग्युन आपक है दुनिया का पहला इसे का पहला plant-based Been का वैक्सीन जो भृप चीपर भी 3 इसे दोस्तों जो बनाया गया है वो तोबैको चीपर अंदर बनाया गया है सिच्भ मैं वहां प Vergleich मैं आपको एक बात पाद पड़ाओ आप दोबुक में आप वहां पर मैंने आपको पढ़ाया हुआ है एडबल वैक्सीन जहां पर मैंने आपको molecular farming पढ़ाई है या pharmaceutical वाली फॉर्मिंग में बुक में दी हुई है biotech में वहां मैंने बता हुआ और मैंने यह भी बता हुआ है तोबैक को ही ऐसा प्लांटा जहां सबसे पहले एडबल वैक्सीन भी बनाया गया था अगेंस हीपटाइटीज भी आप देखो यहां पर जिका वायरिस के बारे में जिका उसी मास्कीटों से फैलता है जिससे डिंगू फैलता है यह कोशन को तो तो 16 या 17 में पूछा जा चुका है तो यहां एडीस मास्कीटों स जिका ही नहीं जिका ही नहीं डिंगू वेस्ट नील फीवर यलो फीवर यह सारी बीमारियां देता है क्या पता यह आ जाए कि इसमें से एडीस कौन कौन से डिजीज देता है यह तीनों याद रखना दोस्तों इसके लावे शयद आपने चिकन ग्वीनिया भी सुना होगा में भी एडीस मॉस्कीटो का ही नाम आता है जो वायरिस जो जीका फॉरस में सबसे पले युगांड एरिया में बीमारी देखी गए नाम जीका रखा गया तो 2015 में फिर अमर्जोकर आया और काफी साउथ अमेरिका में मिलियन्स अब द लोग इससे इंफेक्टेड हुए थे को में बात होती है उसके बात करते हैं मिसल्स रुब्यला वैक्सीन का सेकंड फेस जो है वो लॉंच किया गया है एट स्टेट में और यहाँ पर पूरी कोशिश है कि हम पूरी तरह से मिसल्स है ना और को वगरा को अगरा यस तरह की बिमारी को 2020 तक हम यहां से भारत को चंडिगर्ड, हिमांचल प्रदेश, चंडिगर्ड मतलब आप एक लोकलाई जरिया कह सकते हो जो कि पंजाब का है, केरला, तेलंगाना, उत्राखान, दादर, नागर, हेवेली, दामनेंदीप, विल बी कवर्ड इन दिस स्टेज, इसमें एक्चुली जो वैक्सिनाइशन होत तो जो नाइन मन्स से लेकर आप तो पंतरह साल तक के बच्चे हैं, उनको इस तरह के वैक्सिन दिये जाते हैं, और तकरिवन कोशिश है कि इस तरह से 97% आफ एज ग्रूप, मतलब जो भी इस तरह की एज ग्रूप वाले हैं, वहां तक हम पूरी तरह से पहुँच जाएं, नेशनल डी वर्मिंग इनिशेटिव भी है, इसके बारे हम बात करते हैं, दोस्तों, वर्म एक तरह के क्रीमी होते हैं, जो प्लेटी हल्मेंथी वगरा के मेंबर होते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेर ने एक तरह से 2nd round नेशनल डी वर्मिंग डे जो लांच किया है, 2017 में, जो 33 स्टेट इन टरेटरी इसकोट का टार्गेट है, डी वर्मिंग यानि वर्म फ्री करना, क्रीमी से बचाना, इसके लिए जैसे आगनवाडी वर्कर्स हैं, जो काम करते हैं, आशा है, जो एक अजंसी है, जो काम करती है, ये एंडी प्रोग्राम ज किया है, तकरीपन 220 मिलियन चिल्रेन, जो 14 साल से नीचे हैं, एज वाले हैं, वो इस से सफर करते हैं, इंडिया में, यानि कहने का मलदब है, इंडिया में अच्छे खासे लेवल पर इस बिमारी से STH infection, अब बोलते हैं, स्वाइल ट्रांसमेटेट हलमिंथ बिमारी से ग्रस जनली इस में जिन बच्चों की टेथ होती है, तकरीबन 1-19 साल के होते हैं, वो तकरीबन 1-19 साल के होते हैं, यहां पर एक चीज मैं आपको बता दो, ऐसा कौन सा टाबलेट है, जो डी वर्मिंग के लिए सब सब्सदा यूज और सेफ होता है, इसका नाम है दोस्तों, इल नाम है L-Band Dissol, जो काफी safe drug है और वर्म इंफेस्टेशन के लिए अची तरह से मदद करता है जो रिलेटेशन और हाइजन इसी को हम बीमारिया होती है वाटर सैनिटेशन और है इसी की बज़ा से इस तरह के प्रोग्राम को चलाने से विए बच्चे मिल जाते हैं और इसको पूरी तरह से बच्चों को नुक्त कर सकते हैं इन बिमारियों से आगे मिसलीनियास टॉपिक आते हैं, that is the last unit of this book, यहांई बुक के बेस पर बेस करेंड अफेर्स जहांपे 5 चामिकल्स को बैं किया गया है, फायर क्रेकर्स में, आप जाना दोस्तों मैंने फायर क्रेकर्स पर भी दीपावली वेकरिशन के टाइम मैंने एक वीडियो बनाया थ करके बारी के सब्सक्राइब चाइब इसलाओं इस बारा सबस्क्राइब चाहते हैं जो गया है इस फायर क्रेकर में पूरी तरह से इन्हीं चाहते हैं इस जो आपने निमिकल्स को नहीं है S desta, अ हमारे इंडिया में जो बताता है, CPCP बताता है, Central Pollution Control Board की कौन सा chemical किस लेबल पे toxicity रखता है, तो manufacturing जो fire records है, उसमें इस तरह की चीज़ों का use नहीं होगा, कौन कौन से ऐसे chemical इसका use हम firecracker से बंद कर चुके हैं, Supreme Court का order है, antimoney, lithium, mercury, arsenic, और lead यानि सीशा बिल्कुल भी प्रियोग में नहीं लेना चाहिए, यह order जो आया है दोस्तों, यह CPCP और PESCO, इन दोनों है मिलकर काम किया है, जिसके वेसे सपर सुप्रीम कोट ने इनको पूरी तरह से बंद करने की बात किया है, पेसको नम थोड़ा याद रहता है, यहाँ पर आपके एक्जाम के लिए important हो सकता है, पेसको का पूरा नम होता है, Petroleum and Explosive Safety Organization, देखो आप उती देखो नम कहा रहा है, Explosive Safety Organization, यह Firework Research and Development Center, जो की Sivakasi में है, इन लोगों ने मिलकर इसकी पूरी जानकारी दी है, तो पेसको के बारे में थोड़ा याद देखना है, पेसको जो बनाया गया था, इसका मेन परपस था, तो control and administered the uses of explosive petrol stations in India, यानि इस तरह के explosive वगरा वो petrol stations वगरा पे यूज ना किया जाए, हाली में दोस्तों, cloud seeding project है, करनाटका में हुआ है, जो की चकूर, air friend वगरा में है, इसके बारे में जिसका वर्साधारी नाम रखा गया है, जहां पर cloud seeding का बता होता है, आठी भेश रेन, जहां पर दोस्तों, यहां पर silver iodide art की चीज़ों को हमने यूज किया है, जिसको BQ100 के नाम से भी जानते हैं, फिलाल, यहां notes मैं नहीं लिखा लेकिन आपको बता रहा हूँ, BQ100 इसमें silver iodide और कुछ alkyl halide को मिला कर, हमने cloud से क्या कराया है, बारिश कराई है, दोपर के बाद बन जाते हैं, इन चीजों के miqsing के बाद हम इन से बारिश करा सकते हैं, क्योंकि क्लाउड्य कि अब्टे saysction न ओनी चनालाइड और लाज़ यहां और यहांतरा स नाम sparkly aodide के top एक है क्या है इनियुक्तित करते हैं रहते हैं, और अधर्स भी मिलाते हैं जिसकी वादर से ड्रॉप्लेट जो होते हैं वो फेल्ड आउन ऐज रेंड ओके दोस्तों यहां पर यह पूरा का पूरा अगस्त मन का करेंड अफेर्स खतम हो चुका है बाकी आप मेरे फेस्बूक पेज पर आप जाएए इस मन्त के प्रेटफर्म पर इस मंत के बने हुए आप उनकी प्रैक्टिस जरूर करें इंके लिंक के साथ आप जाएए उनको पूरा का पूरा आप पर आप पढ़िए और बुक को जरूर फॉलो किज़गा क्योंकि सारे कंसेप्स यह पॉस्बुल नहीं करेंड आप जिजों अपना ख्याल रखेगा बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर दीजेगा चाहे वो हमारे बारे में अच्छा हो या गलत हो गलत के लिए भी अगर आप निगेटीव भी बोलते हैं वह हमाईरे पॉस्टिव होता है ज्योंकि वह हमें इंप्रूब्मेंट की बात होता है पूरी जिन्दगी हम टीचर्स भी कुछ न कुछ सीख रहे होते हैं तो थैंक यू अपना ख्याल रखेगा टेक गयर